बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का पार्ट 2। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए। पहला है सबसे घुल मिल जाने वाला, बही बहिर्मुखी, पंद्रह दिन में एक बार होने वाला पाक्षिक, माह में एक बार होने वाला मासिक, तीन महीने में एक बार होने वाला त्रिमासिक, छः महीने में एक बार होने वाला अर्धवार्षिक या छमाही भी कहते हैं। आपके स्कूल में एग्ज़ाम होते हैं ना अर्धवार्षिक, it means six month के बाद। साल में एक बार होने वाला वार्षिक और इसका सेकंड नेम सालाना भी कहते हैं। पूरे जीवन भर आजीवन करने योग्य कार्य करणीय, जहाँ कोई इंसान ना हो, निर्जन, संसार से संबंधित लौकिक या सांसारिक, संसार से बाहर जो होगा उसे अलौकिक या परलौकिक भी कहते हैं। पूरे दिन के क्रियाकलाप, दिनचर्या, जिसे जीतना कठिन हो, दुर्जय, जो हो ना सके असंभव, हाथ से लिखा हुआ हस्तलिखित, जो कभी बूढ़ा ना हो, अजर, शाक सब्जी खाने वाला शाकाहारी, जिसमें सहन शक्ति हो, सहिष्णु, प्रिय बोलने वाली प्रियवंदा, बहुत कम खाने वाली अल्पाहारी, भाषण देने वाला वक्ता, मीठा बोलने वाला मधुरभाषी, कम बोलने वाला मितभाषी, दूसरों की बुराई निंदा करने वाला पर निंदक और निंदक भी कहते हैं खाली, बड़ाई व प्रशंसा करने वाला प्रशंसक, जो बोलने में असमर्थ हो उसे मूक भी कहते हैं और गूंगा, जो सुनने में असमर्थ होगा उसे बधिर और बहरा कहेंगे और जो देखने में असमर्थ होगा उसे अंधा कहेंगे। जिसका कोई अंग काम ना करता हो उसे विकलांग या दिवांग दिव्यांग भी कहते हैं। आपने देखा होगा अक्सर रेलवे स्टेशन में लिखा होता है, जिसकी बुद्धि तेज हो उसे कुशाग्र बुद्धि और जिसकी बुद्धि कमज़ोर हो उसे मंद बुद्धि कहते हैं। नगर में रहने वाला नागरिक कहलाता है। बहुत कठिनाई से मिलने वाला दुर्लभ, जिसे करना कठिन हो दुष्कर्य, जिस जिसे कोई शोक ना हो उसे अशोक कहते हैं। दूसरों से जलन रखने वाला ईर्ष्यालु, जो कल्पना से परे हो, कल्पना अतीत, सुख दुख में समान रहने वाला स्थिर प्रज्ञ, किसी उक्ति को पुनः कहना पुनरुक्ति, जिसका कोई सगा संबंधी ना हो उसे अनाथ कहेंगे। भाग्य जिसका साथ ना दे अभागा, जो पहले कभी ना हो अभूतपूर्व, जो शीघ्र ही मरने वाला है मरणासन, जिसे पढ़े पद से हटा दिया गया हो, पढ़नी पद से, पदाच्युत, दूसरे की भलाई के लिए सोचने वाला शुभ चिंतक कहलाता है। सदा रहने वाला शाश्वत, लंबे समय तक जीवित रहने वाला चिरंजीव, जिसका जीवन दूसरों पर आश्रित हो परजीवी कहते हैं ना, परजीवी है ये, जो दूसरों की सोचता हो, दूर दूर की सोचता हो, दूरदर्शी, धरती और आकाश के बीच का समय स्थान जो होता है उसे अंतरिक्ष कहते हैं। किसी देश के बाहर के मामले अंतर देशीय और क्षण में नष्ट होने वाला क्षणभंगुर, जो इंद्रियों के द्वारा जाना जा सके उसे अगोचर कहते हैं।